अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, मेरी आज की वीडियो का टॉपिक है केले की खाद, banana peel fertilizer. आज मैं आपको केले के छिलकों से तैयार होने वाली पांच ऐसी खादें बताऊंगी। इनमें से कुछ खादें ऐसी होंगी जो कि आप बनाकर रख लेंगे तो साल साल चलती हैं, क्योंकि इनकी कोई एक्सपायरी नहीं होती, ये ख़राब भी नहीं होती। आप इसको बनाकर अपने घर में किसी भी जार में रख सकते हैं। केले के जो छिलके होते हैं इसमें बहुत से एलिमेंट्स पाए जाते हैं जिसकी हमारे पौधे को ज़रूरत होती है। आप भी केले की खाद को अगर अपने घर में बनाना चाहते हैं तो आज की ये वीडियो आपके लिए है। तो चलते हैं आज की वीडियो की तरफ। इसमें जो नंबर वन है वो है liquid khad. इसमें आपने वेस्ट डिकम्पोस्ट वाटर एक लीटर लेना है। वेस्ट डिकम्पोस्ट वाटर क्या होता है? किचन के जो हम खाना रोज का बनाते हैं, जो सब्जियों के छिलके होते हैं, तो जैसे प्याज के छिलके हैं, लहसुन के छिलके हैं, आलू के छिलके हैं, आप इन तमाम छिलकों को जो भी बच जाते हैं दो तीन दिन के इकट्ठे कर लीजिए। इनको किसी ऐसी जगह पर रखें जहाँ पे ये ख़राब ना हो। उसके बाद आप इनको एक लीटर पानी में डालकर एक गुड़ चम्मच इसमें डाल के रात को भिगो कर रख दें और तकरीबन दो दिन के लिए आप इसको किसी भी ठंडी खुश्क जगह पे छोड़ दें। दो दिन गुजर जाने के बाद आपके पास ये ज़बरदस्त खाद तैयार होगी। आप इसको छलनी की मदद से या फिर किसी भी सूती या मलमल के कपड़े से इसको छान लें तो आपके पास ये किचन वेस्ट डिकम्पोस्ट वाटर मौजूद है। तो ये वेस्ट डिकम्पोस्ट वाटर आपके पास रेडी होगा। आपको आज की जो मैं केले की ये खाद बता रही हूँ इसमें इस्तेमाल होगा। तो फिर आपने ये एक लीटर डीकम्पोस्ट वाटर ले लेना है। पाँच से छः केले के छिलके ले लीजिए और उसे छोटे छोटे टुकड़ों में काट लीजिए। केले के ये छिलके आपने इस एक लीटर पानी में डाल देने हैं। फिर आपने इसमें प्याज के छिलके दो मुट्ठी वो भी इसमें डाल दीजिए। प्याज के छिलके पौधे पे बहुत ज़बरदस्त वर्क करते हैं और दो दिन के लिए आप इसको किसी भी ठंडी खुश्क जगह पर ढांप कर रख दीजिए। दो दिन के बाद ये ज़बरदस्त खाद आपके पास तैयार होगी। आपने इसको डायरेक्ट नहीं देना है, बल्कि इसको आपने डाइल्यूट करना है। आपके पास ये जो एक लीटर की खाद तैयार हुई है, इसमें से अगर आप एक गिलास खाद इस्तेमाल कर रहे हैं तो आपने इसमें दो गिलास नल टैप का जो सादा पानी होता है वो शामिल करना है। तो एक गिलास खाद और दो गिलास सादा नल का पानी शामिल करने के बाद आपके पास ज़बरदस्त खाद तैयार हो जाएगी। ये आप अपने फूलों वाले पौधों में, फलों वाले पौधों में, सब्जियों में, हर किस्म के पौधे में डाल सकते हैं। इससे आपके पौधे के तमाम एलिमेंट्स, तमाम ग़िज़ाई अज्जा मुकम्मल हो जाएंगे और आपके पौधे ज़बरदस्त फूल और फल देंगे और इससे फलों का साइज़ भी डबल होता है। आप चलते हैं दूसरी खाद की तरफ। इसके लिए मैं आपको ये बताऊंगी कि जैसे अब मौसम बरसात शुरू होने वाला है, बरसात के मौसम में नए पौधों की कटिंग भी लगाई जाती है, पौधों को रिपोर्ट भी किया जाता है, पौधों को एक से दूसरे गमले में शिफ्ट भी किया जाता है, क्योंकि मौसम बहार और मौसम बरसात ये वो दो टाइम पीरियड होते हैं जिसमें पौधों की शिफ्टिंग की जाती है। तो मौसम बरसात शुरू होने वाला है, तो आपने जब नए पौधों को शिफ्ट करना है किसी बड़े गमले में, तो फिर आपने ऐसा करना है कि आपने सबसे पहले पाँच से छः केले के छिलके ले लेने हैं, उन्हें छोटे छोटे टुकड़ों में काट लेना है और गमले में आप सबसे पहले ये केले के छिलके डाल दीजिए।
उसके बाद आप इसमें खुश्क पत्ते, ऑलरेडी आपको बता चुकी हूँ घर में जो पत्ते गिरते हैं खुश्क पत्ते इकट्ठे कर लिया करें। लेकिन जो पत्ते इंसेक्ट से अफेक्टेड हुए हों, जिन पे कोई फंगस लगा हो, वो आपने यूज़ नहीं करने हैं। उसकी भी एक तह kele ke chilke के ऊपर बिछा दीजिए। फिर आप इसमें मट्टी डाल दें, फिर कोई भी पौधा इसमें लगा दें। जो भी पौधा आप इसमें लगाएंगे उसको ज़बरदस्त कैल्शियम मिलेगा, ज़बरदस्त पोटाशियम मिलेगा, क्योंकि ये kele ke chilke आहिस्ता आहिस्ता डिकम्पोज होते रहेंगे। आपके पौधे की मिट्टी में शामिल होकर आपके पौधे को ज़बरदस्त ग़िज़ा देंगे और पौधे को जितने भी एलिमेंट्स की ज़रूरत होती है ग्रोथ के लिए, फ्लावरिंग के लिए, फ्रूटिंग के लिए, वो तमाम के तमाम इन kele ke chilkon से इसको मिल जाएगा। तो आप चलते हैं तीसरी khad की तरफ। इसके लिए आपने एक मिट्टी का बर्तन लेना है। मिट्टी का बर्तन khad बनाने के लिए इसलिए ज़रूरी होता है क्योंकि मिट्टी के बर्तन में khad बहुत अच्छे तरीके से डिकम्पोज होती है। आपने ऐसा करना है कि आपने एक लीटर पानी किचन वेस्ट डिकम्पोज का इसमें डाल देना है और फिर आपने इसमें पाँच से छः केलों के छोटे-छोटे टुकड़े करके काट लेने हैं और वो टुकड़े आपने इसमें डाल देने हैं। और फिर आपने इसको दस से पंद्रह दिन के लिए किसी भी ठंडी, खुश्क और सायादार जगह पे ढांप कर रख देना है। पंद्रह दिन के बाद आपके पास ये एक ज़बरदस्त khad रेडी होगी। आपने इसको छान लेना है और फिर आपके पास ये जो एक लीटर khad तैयार हुई है, इसमें से अगर आप एक khad गिलास का यूज़ करेंगे तो आपने तीन गिलास नल टैप का जो पानी है वो शामिल करना है। तो फिर आपके पास ये एक ऐसी khad तैयार हुई है जो कि आप स्प्रे बोतल में डाल के अपने तमाम फूलों, फलों और सब्जियों वाले पौधों पे स्प्रे कर दीजिए। स्प्रे कर देने से आपके पौधों के ऊपर तमाम जितने भी प्रॉब्लम्स होंगी पत्तों की या फूलों और फलों की, वो तमाम दूर हो जाएंगी। जैसे कि जो फल होते हैं वो कच्चे ही होते हैं तो गिर जाते हैं या फल फट जाता है। तो आप जब इसका स्प्रे करेंगे तो आपके पौधे के पत्ते ना सिर्फ लश ग्रीन हो जाएंगे, वो बीमारियों से पाक होंगे, बल्कि फलों का साइज भी इंक्रीज होगा और फूल भी बेतहाशा होंगे। तो अब चलते हैं khad नंबर फोर की तरफ। इसके लिए आपने ऐसा करना है कि आपने सात से आठ kele ke chilke छोटे-छोटे टुकड़े करके काट लेने हैं और फिर आपने इनको खुश्क कर लेना है। लेकिन आपने इनको सूरज की रोशनी में खुश्क नहीं करना है, बल्कि आपने सायादार जगह पे रख कर इसको खुश्क करना है। इसमें कुछ टाइम पीरियड ज़्यादा लगेगा, ज़्यादा से ज़्यादा एक हफ्ता या उससे भी ज़्यादा का टाइम लग सकता है। लेकिन आप इसको सूरज की रोशनी में खुश्क नहीं करेंगे, क्योंकि सूरज की रोशनी से kele ke chilke में जितने भी एलिमेंट्स होते हैं वो तमाम के तमाम ख़त्म हो जाते हैं। तो यही वजह होती है कि जब आप kele ke chilkon को ड्राई करने के बाद पौधों में डालते हैं तो उसका कोई भी असर दिखाई नहीं देता, क्योंकि kele ke chilke कभी भी सूरज की रोशनी में खुश्क नहीं किए जाते, बल्कि सायादार जगह में रखकर खुश्क किए जाते हैं। तो जब kele ke chilke आप किसी भी सायादार जगह पर रखकर किसी भी दरख्त की छाँव में, पौधों की छाँव में या फिर अपने बरामदे में, सहन में रख दीजिए जहाँ पे सूरज की रोशनी ना पड़ती हो। तो इसको खुश्क कर लेने के बाद किसी भी मिक्सी में डालकर इसका पाउडर बना लेना है और फिर ये पाउडर आप किसी भी जार में डालकर महफूज करके रख लीजिए। ये साल हर साल चलेगा और ये ख़राब भी नहीं होता। ये khad आप हर पंद्रह दिन के बाद अपने गमले के पौधों में दो चम्मच चारों तरफ में डाल के मिट्टी में मिक्स कर दिया करें, इससे आपके पौधों की ग्रोथ ज़बरदस्त होगी। तो अब चलते हैं khad नंबर फाइव की तरफ।
इसके लिए आपने फ्रेश kele ke chilke ले लेने हैं। इसी तरह आप आठ से दस किलो के chilke लीजिए, उसे छोटे टुकड़ों में काट लीजिए और फिर आपने इसमें शामिल करनी है तीन चम्मच लकड़ी की राख। आपने ऐसा करना है कि आपने इस लकड़ी की राख को केलों के छिलकों में अच्छे तरीके से मिक्स कर लेना है। मिक्स कर लेने के बाद अब आपने इसको सायादार जगह में खुश्क कर लेना है। इसी तरह जैसे मैंने आपको पहले भी बताया है, किसी भी ठंडी सायादार खुश्क जगह में रखकर इसको ड्राई कर लीजिए। धूप की रोशनी इसमें नहीं आनी चाहिए। खुश्क कर लेने के बाद आप इसको किसी भी मिक्सी में डालकर इसको ग्राइंड कीजिए, इसका पाउडर बनाइए, इसको जार में महफूज कर लीजिए। तो ये khad अगर आप अपने पौधे के गमले में दो चम्मच डालेंगे तो आपके पौधे की जो गमले की मट्टी है इसमें अगर कोई फंगस है तो वो फंगस भी ख़त्म हो जाएगा और आपके पौधे को ज़बरदस्त कैल्शियम, पोटाशियम, आयरन, फास्फोरस, तमाम वो एलिमेंट्स जिसके पौधे को ज़रूरत होती है वो तमाम के तमाम मिलेंगे। इसके साथ साथ आप ये जार में महफूज करके साल हर साल के लिए यूज़ कर सकते हैं, ये कभी भी ख़राब नहीं होती है। और ये जो kele ke chilke हैं आपने खुश्क किए हैं, आप ऐसे भी गमले में डाल सकते हैं। तो आपने इसे जिस गमले में डालना हो उस पौधे के जो गमले के चारों इतराफ से आप एक से डेढ़ इंच की मिट्टी बाहर निकाल दीजिए। बाहर निकाल लेने के बाद आप इस गमले को एक दिन के लिए इसी तरह छोड़ दीजिए ताकि इसको अच्छे तरीके से हवा लग जाए। उसके बाद आपने नेक्स्ट डे इसमें ये जो kele ke chilke हैं चारों इतराफ में टुकड़ों की सूरत में डाल देने हैं। दो मुट्ठी ये जो टुकड़े हैं kele ke chilke ये आप इसके चारों इतराफ में खुश्क हुए डाल दें और फिर वापस इस जो गमले से आपने मिट्टी निकाली है इसके ऊपर डाल दीजिए और फिर आप पौधे को पानी डाल दीजिए। तो इसका रिजल्ट आपको पाँच से छः दिनों में ही मिल जाएगा। आपके पौधे की ना सिर्फ ग्रोथ बहुत ज़बरदस्त हो जाएगी, इसकी जो फ्रूटिंग है वो ज़बरदस्त होगी, इसमें जो फल है वो बड़े साइज में हो जाएगा, जो फूल है वो बेतहाशा होंगे, पौधे में किसी किस्म का कोई फंगस नहीं होगा। आपके पौधे की अगर ग्रोथ रुकी हुई है आपके पौधे की ग्रोथ भी ज़बरदस्त हो जाएगी और आपका पौधा बहुत ज़्यादा बुशिस हो जाएगा। तो यकीन जानिए कि ये वो खादें हैं जिनको आप बासानी घर में तैयार कर सकते हैं और ये आपको बाज़ार से परचेज भी नहीं करनी पड़ती, क्योंकि खाने के लिए फ्रूट्स तो हम अपने घर में लेकर आते ही हैं। तो फ्रूट खाने के बाद ये जो chilke जो पील्स बच जाते हैं इससे आप ज़बरदस्त अपने पौधों के लिए khad तैयार कर सकते हैं। मुझे उम्मीद है कि मेरी आज की ये वीडियो आपको बहुत ज़्यादा पसंद आई होगी। तो ये वीडियो आपको पसंद आई है तो आप इसको लाइक कीजिए, आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन को ज़रूर प्रेस कीजिएगा ताकि मेरी आने वाली हर नई वीडियो के साथ आप अपडेट रह सकें। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।